नमस्कार, Desh Ki Baat में आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। आप किसी भी राज्य में जाइए और वहां सामान्य जनता से पूछिए कि आपको सबसे ज्यादा तकलीफ किन विभागों से है, आपकी सबसे ज्यादा समस्याएं कहाँ हैं, तो वो बताएंगे थाना, थाना चौकी एक ही में जोड़ लीजिए, थाना, तहसील और सरकारी अस्पताल। यानी ये तीन सुधर जाएं तो मानकर चलिए आम जनता की 75% से ज़्यादा समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। कहीं भी आप ये पैमाना लगा के देख लीजिए, किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री से आप पूछिए कि उसके कार्यालय से पूछिए कि मुख्यमंत्री के पास जो शिकायतें आती हैं, जो फरियादें आती हैं, उनमें सबसे ज़्यादा प्रतिशत कहाँ का है, तो फिर वही आएगा पुलिस यानी थाना चौकी, तहसील यानी जमीन का मसला, राजस्व का, और तीसरा सरकारी अस्पताल। दवा नहीं मिली, एक्सरे की मशीन खराब है, डॉक्टर नहीं मिला, कंपाउंडर नहीं मिला, आदि आदि। ये तीन चीजें अगर सुधर जाएं तो जनता बम बम हो जाए। होता क्या है, जब आप समर्थ होते हैं संबंधों से, प्रभाव से, पैसे से, तो ये तीन चीजें आपको प्रभावित नहीं करती। न चौकी प्रभावित कर सकती है आपको, न तहसील और न अस्पताल। जिसका फिर सरकारी अस्पताल से आपका लेने देना नहीं होता। अगर आप संपन्न और प्रभावशाली हैं तब आप फिर किसी पांच तारा अस्पताल में इलाज कराते हैं अपना। लेकिन जो सामान्य जन है, जिसको हम भारत हम कहेंगे, हम भारत के लोग जिसको बोलते हैं, we the people of India, वो इन्हीं तीन समस्याओं से ग्रस्त है। उत्तर प्रदेश हो या बिहार हो या तमिलनाडु हो, कोई प्रदेश हो। और आज़ादी के इतने वर्ष हो गए, 2047 में 100 साल हो जाएंगे आज़ादी के, एक सदी, लेकिन ये तीन चीजें नहीं सुधर पाई ना। हर जगह इनकी शिकायत है। क्यों नहीं सुधर सक पाई ये चीजें? मुंडे मुंडे मतर भिन्ना, अलग अलग राय है लोगों की।
कैसे सुधर सकती हैं, इस पर भी अलग अलग राय है। लेकिन इतना तय है कि इनको सुधारे बिना भारत के सामान्य जन का भला नहीं हो सकता। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल में अभी कुछ दिन पहले एक बड़ी घटना घटी। उस घटना ने जनता के भीतर एक पॉजिटिव मैसेज दिया, एक सकारात्मक संदेश दिया। बलिया के एक थाने पर वसूली की जो एक अनवरत व्यवस्था थी, जिसमें बताया जाता है कि पांच करोड़ रुपया प्रति माह ट्रकों से वसूली हो रही थी अवैध, उस वसूली के रैकेट को ध्वस्त करने के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस के दो अधिकारी, एक डीआईजी स्तर का अधिकारी और एक वैभव कृष्णा और एक एडीजी स्तर के अधिकारी पीयूष मोरडिया, इन दोनों ने एक ऑपरेशन किया देर अंधेरी रात में, और उस ऑपरेशन में वसूली कांड में संलिप्त कई पुलिसकर्मियों को गिरफ्तार किया गया, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ, सीओ स्तर तक के अधिकारी सस्पेंड किए गए, उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज हुए, उनके खिलाफ विजिलेंस जांच, खुली विजिलेंस जांच के आदेश दिए गए और एसपी और डिप्टी एसपी दोनों को वहां से हटा दिया गया और प्रतीक्षा सूची में ले जाकर डाल दिया गया। वो ऑपरेशन बड़ा आ, बिल्कुल आप समझ लीजिए फिल्मी अंदाज का ऑपरेशन भी था। ट्रक में बैठकर एडीजी पीयूष मोरडिया और वैभव कृष्ण डीआईजी आजमगढ़ रेंज आए हैं पकड़ने, उस लूट के सिंडिकेट को बेनकाब करने के लिए। तो ये तो एक झलकी है, एक थाना एक जगह से पांच करोड़ रुपया महीना में। अब आप सोचिए कि लूट का तंत्र कितना बड़ा होगा देश भर में, कितने थाने होंगे, कैसे कैसे होंगे, नहीं। और वो पैसा किसका है? गरीब का ही है। भी किसी संपन्न और प्रभावशाली व्यक्ति से तो थानेदार वसूल नहीं सकता। तो ये जो स्थिति है, इस पर जब हंगामा हुआ, फिर देश भर में इस पर, इस घटना पर क्रिया प्रतिक्रिया आ रही है। सामान्य लोग कह रहे हैं कि ये अच्छा कदम है, हर राज्य में होना चाहिए और उत्तर प्रदेश में जितने भी ऐसे बदनाम इलाके हैं वहां जरूर होना चाहिए। अच्छा, एक वो था कि जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने रे जाने है, एक शेर था। ये भी बड़े मजे की बात है कि आप जनता से पूछिए, पान वाले से पूछिए, रिक्शे वाले से पूछिए, तांगे वाले से पूछिए, ऑटो वाले से पूछिए कि भैया चौकी में क्या चल रहा है और थाने में क्या चल रहा है, वो सब बता देगा।
लेकिन बड़े लोगों को समझ कहते, वो कहते हमें तो पता ही नहीं था। जो चीज ऑटो वाले को पता थी, टेंपू वाले को पता थी, वो साहबों को पता ही नहीं होती। ये भी बड़ा गजब है, नहीं? वैसे ही तहसील के आसपास जो लोग चाय बेच रहे हैं, समोसा बेच रहे हैं, पान बेच रहे हैं, स्टेशनरी का सामान बेच रहे हैं, उनसे आप पूछ लीजिए तहसील का रंग ढंग क्या है। और आप किसी बड़े अधिकारी के पास जाइए, सचिव और प्रिंसिपल सेक्रेटरी स्तर के लोगों के से मिलिए, तो वो कहते हैं अच्छा ऐसा है क्या, मैं जांच कराता हूं। और जांच कराने का मतलब, या अब जनता कह रही है कि जांच नहीं, ऐसा ऑपरेशन होना चाहिए, फैसला ऑन स्पॉट, जैसा बलिया में हुआ। तो बलिया मॉडल की चर्चा बहुत हो रही है। देश में योगी मॉडल की चर्चा थी और उत्तर प्रदेश में अब बलिया मॉडल की चर्चा हो गई, योगी जी की इस मॉडल की। अब मांग उठ रही है कि तहसीलों में भी ऐसी छापेमारी हो और सरकारी अस्पतालों में भी ऐसी छापेमारी हो। छापेमारी ऐसी नहीं हो जिसमें आगे आगे कैमरामैन चलें और पत्रकार चलें। इसका मतलब पत्रकार और कैमरामैनों को इसकी सूचना दी गई कि कोई बड़ा आदमी आने वाला है, तो फिर वो छापा नहीं कहलाता, वो भ्रमण कार्यक्रम होता है। जिस छापे में, जिस कथित छापे में आपको कैमरों की फ्लैश लाइट चमकती दिख जाए, पत्रकारों के माइक दिख जाए, समझ लीजिए छापा नहीं है। ये सत्यनारायण की कथा हो रही है, इसमें अभी पंजीरी बटेगी बाद में प्रसाद, बाकी कुछ नहीं। छापा क्या, औचक निरीक्षण क्या होता है, छापा क्या होता है? सामान्य व्यक्ति छापे का मतलब ये समझता है कि जहां छापा मारा जा रहा है वहां उसकी पूर्व सूचना नहीं हो, कोई आहट नहीं हो। अब अभी एक हुआ कि भाई बाढ़ का औचक निरीक्षण करने एक मंत्री जी गए, तो वो जहां से गए हैं उसमें कारपेट बिछाया गया था। तब औचक निरीक्षण कैसा हुआ? यानी कारपेट बिछाने वालों को और बिछवाने वालों को तो पता था कि कोई बड़ा आदमी आ रहा है। तो इसीलिए अब जनता कह रही है कि नहीं, हमको चाहिए बलिया मॉडल। ट्रक पर बैठकर आए एडीजी और डीआईजी, उसी वेशभूषा में जिस वेशभूषा में ट्रक पर लोग रहते हैं, क्या, ताकि कहीं कोई शक नहीं हो, कहीं कोई जो प्लान है वो आउट नहीं हो।
लेकिन ऐसे भी छापे होते हैं जिनमें गाजे बाजे के साथ छापा पड़ता है और कहा जाता है कि अचानक छापा मारा। तो अचानक छापा मारा तो दस पत्रकार बाइट लेने कैसे वहां पहले से मौजूद थे। इसलिए अब चर्चा चल रही है कि क्या थाना, तहसील और जिला अस्पताल ये ऐसे ही सुधरेंगे बलिया मॉडल से? क्योंकि सामान्य छापों से और रूटीन की जांचों से, पत्रावलियों से और रिमाइंडरों से ये तीनों सुधरने वाले नहीं। अगर सुधरते होते तो अब तक सुधर गए होते। आज़ादी के इतने साल हो गए, सात दशक से ज़्यादा का समय बीत गया। फिर क्या किया जाए इनको सुधारने के लिए? हालांकि कुछ विपक्षी दलों ने कहा कि अजब खे स्थिति है, पुलिस ही पुलिस को पकड़ रही। लेकिन मैं इसको जनता की तरफ खड़े होकर देखता हूं। पुलिस भी अगर गलत लूट में शामिल है तो पुलिस को पकड़ने के लिए भी कोई होना चाहिए ना। ऐसा कैसे हो जाएगा कि पुलिस को खुला छोड़ दिया जाए, बोले भाई पुलिस है ये तो कुछ भी कर सकते नहीं ना। और पुलिस को पुलिस ही पकड़े, ठीक ही बात है, इसमें बुरी बुरी बात क्या है? कुछ लोगों ने इसको मजाक का विषय बनाने की कोशिश की कि देखिए पुलिस को पुलिस पकड़ रही। नहीं, पुलिस को भी कानून को अपनी जेब में रखकर चलने का हक हासिल नहीं और पुलिस को भी भ्रष्टाचार करने का लाइसेंस नहीं। और अगर पुलिस के नीचे के लोग ऐसा कर रहे हैं तो ऊपर के अधिकारियों की जिम्मेदारी है कि वो उन पर छापेमारी करें और उनको भी कानून के शिकंजे में कसा जाए। बलिया में एग्जैक्टली वही हुआ। अब वहां से एक रोशनी की किरण दिखती है, एक रोशनदान खुलता है। लेकिन इस प्रदेश की जनता को और देश की जनता को संतोष तब होगा जब इस ढंग की कार्रवाई हर उस जगह पर हो जहां भ्रष्टाचार की गंदगी फैली हुई है, पसरी हुई है। धन्यवाद।